ये दोस्तों कैसे हो आप पंचमणी के पार्ट वन और पार्ट टू को तो देखी चुके होंगे अगर नहीं देखे होंगे तो ये शौट वीडियो में आप देख सकते हैं या मेरे ब्लॉग में जाकर टीटू रॉल में आप उसको सस्क्राइब करके देख सकते हैं पंडव गुफा और धूप गड़ एक ऐसी सीधी चड़ाई वाली पहाडिया जिसको हम बाइक से राइट करती हुए चड़ेंगे तो चलते हैं देरी न करती हुए यहां हमें हमारे कुछ सस्क्राइबर मिले हैं जो पंडव गुफा में हमसे मुलाकात हुआ दोस्तों आप सामने देख सकते हैं पंडव गुफा यह माभारत खाली निस्थर है जहां पत्थोरों को और विशाल चट्टानों को खोट कर एक विशेश प्रकारशिक कमरा बनाया गया हुआ है जहां वे पहले निवाश करते रहे हैंगे दोस्तों पंचमणी के यह तीसरा वीडियो है और हमें एहशाश हो गया कि यहां पंचमणी प्रकृतिक रूपशे और अपने विशेश प्रकार के पिकनिक स्पोर्ट की रूप में बहुत ही फेमाश है आप यहां जरूर आईए और यहां का आनन्द लीजिए दोस्तों महाभारत का लिनीस पांडव गुफा के शामने एक बहुत ही ब्यूटिफुल गार्डन तयार किया गया है जो कि यह गुफा के शामने ही है आप देख सकते हैं पांडव अपने निवाश के लिए इस प्रकार से पत्थरों को तराश्ट कर रूम्स कमरे बनाया करते थे हम आपको दिखा रहे हैं इसके अंदर किस प्रकार से है यह दोस्तों आप सामने देख सकते हैं कि चटानों को किस प्रकार से विशेश कारीगरी से तराशा गया है और छोटे-छोटे कमरे बनाये गये हैं उस समय इंजिनियर और आर्किटेक्चर और कारीगर ना रहते हुए भी इस प्रकार से डिजाइन करना अध्भूत है और आप सामने पार्क का बहुत ही बीटिफुल विउ देख सकते हैं कितने अच्छे से इसको भी सजाए गया है नाइस पार्क और आम आपको दिखाते हैं यहां का नजारा आपको दिखाते हैं यहां का नजारा यह पत्पु से बढ़ा हुए दोस्तो पांड़गूफा घुमने के बाद हम जाएंगे धूबगड की और यह धूबगड का आपको छोटा शब विउ दिखा रहा हूँ यहां तक जाने के लिए हमको सीधी चड़ाई और एक लंबा शफर तै करना होगा जो की बहुत ही डेंजरस है लो दोस्तो हमारा शफर स्टार्ट हो गया अभी सीधी चड़ाई को हम किस प्रकार से अपने बाइक में राइट करती हुए जा रहे हैं आप देख सकते हैं दोस्तों आप देख सकते हैं इतना डिंजरस है कि बाइक लोग यहां बाइक अपना छोड़कर ही उपर पैदल चले गए हैं पर हम यहां कोशिश कर रहे हैं कि बाइक उपर चली जाए कि बाइए वाव तुख निखने निखने है गाड़ी है, गाड़ी वाव दिखना है, यह घुटित, अपका ड्रागी, पर अग्ले को अग्ले की दिखना है। जबर्दस्त एपाट पाट यह तो सीधी चड़ाई है यहां देख रहते हैं कि हमारी ब्लड चलपाई की नहीं और यहां देखते हैं कि फैसंट प्रो वाले एक भहिया गाड़ी को पुर उपर तक लेया है दोस्तो आप नीचे देख रहे हैं जो रोड वहीं से हमने बाइक स्टार्ट किया था और वीडियो बनाना भी स्टार्ट किया था और हम अभी टॉप फिल पर आ गए हैं दोस्तो अब हम पहुँच गए हैं धूपगड की चोटी पर यहां से हम आपको दिखा रहे हैं सन्राइस वाली पॉइंट और इसके जश्ट अपोजिट साइड है संसेट पॉइंट अभी आप देख सकते हैं सन्राइस पॉइंट दूपगड में हमारी देश अजाद नी हो था तब से एक प्राचीन इमारत है जहां एक म्यूजियम की रूप में रखा गया है दोस्तो सामने आप जो व्यू देख रहे हैं और प्रवा सिंखला देख रहे हैं वह सत्पुड़ा प्रवा सिंखला है और इसी की हम सबसे उची चोटी परिस्थित है इस फोटोग्राफ को देख कि आपको इसपर्ष्ट हो जाएगा कि इसको धूबगड क्यों कहा जाता है दोस्तो आप यकिन नहीं मानोगे हम 1352 मीटर उपर हैं यह मद्यप्रदेश की और सत्पुड़ा प्रवत की सबसे उची चोटी है जिसे धूबगड के नाम से जाना जाता है दोस्तो आप जो सामने देख रहे हैं वो है संसेट पॉइंट और आप देख सकते हैं आज एक जनवरी है और कितना भीड है लोगों का उस भीड में और इस करोना काल में हम अपना सेप्टी बरगते हुए आपको यहां का दृष्ट दिखा रहे हैं आपको अच्छा हमको दिन भार का शफर करना है हम सुपह साथ बजे से निकले हुए हैं और अभी दोपार के बारा बज रहे हैं और हमको कंटीनियू ट्राइव करना है ऐसा हम सोचे हैं हम पंचमनी से अभी आ रहे हैं साथ बजे से लिखले हुए हैं नौन इस्टाफ ड्राइविंग किये हुए हैं और बहुत ठकान लग रहा है और हम यहां नाकपूर कोंक्ते रूट पर हैं नाकपूर यहां से जादर दोरी करने हैं और हम यहां संत्रे का मज़ा ले रहा हैं। लस संत्रे की जबरदस्त बाडी है। अग्यारी है। यह जो देख रहे हैं यह हमारा हीरो है। सफर में यह कहीं भी हमको धूखा नहीं दिया है। हर जगा चला है इसके लाब अगर कोई आगे का सफर आपको डिखा दो तक हम संत्रे का मज़ा ले लेते हैं धाइंक्यू दोस्तों सुबा साथ बज़े से लेकर रात को नौ बज़े तक कंट्रीन ड्राइग करके हम पंचमणी से छथिस गड़ पहुंचे हमारे लिए यह बहुत बड़ी बात है क्योंकि हम एक ही दिन में इतने लंबा सफर कभी नहीं किये थे आपको कैसर लगा दोस्तों जरूर बताईएगा और वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद